मैं आ, कैसे बताऊं, मैं आ, अपना काम जो जनरली रूटीन वर्क है मेरा नोट्स बनाने का या इवन वीडियोस के लिए प्लान करने का, जो तुम्हारा मैं मीम बनूंगा सीरीज है उसके लिए प्लान करने का, मैं अपना काम कर रहा था। एक बच्चे का बहुत एंजाइटी में फ़ोन आता है, you know बहुत घबराहट में कि भैया मेरा कुछ भी नहीं हुआ है अभी तक। अगर आप मुझसे पूछो तो आज मैं अकाउंट्स में ज़ीरो हूँ, ज़ीरो इन अकाउंट्स। मतलब मैं जितना पढ़ के बैठा था मैं सब कुछ भूल चुका हूँ एंड मुझे वो कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा कि मैं एग्जाम दे भी पाऊंगा। एंड वो अकेला नहीं है और तुम अकेले नहीं हो अगर तुम ये सिमिलर लेवल पे फील करते हो, because मुझे मालूम है कि ये अंदर की फीलिंग है and I can totally understand कि अभी वो एंजाइटी लेवल और हाई होता जाएगा जैसे जैसे एग्जाम्स तुम्हारे पास आते जाएंगे। तो मैंने सोचा कि क्यों ना ये आखिरी दस दिन की स्ट्रैटेजी बना के तुम्हें आज दे दूं, that is twentieth of April को दे दूं, सो that कल से तुम एक फ्रेश माइंड के साथ एक फ्रेश तैयारी चालू कर सको एंड you know वो कॉन्फिडेंस वापस बिल्ड कर सको कि भाई यार मैं कर लूंगा, मुझे बस एक रणनीति की जरूरत थी, मेरे को एक टेक्निक की जरूरत थी कि ये लास्ट टेन डेज के अंदर मैं पढ़ाई कैसे करने वाला हूं, अकाउंट्स कैसे कंप्लीट करने वाला हूं, फिर तो हो जाएगा। अच्छा, जितने भी लोग आ, मैं मीम बनूंगा सीरीज में एंटरप्रेन्योरशिप का इंतजार कर रहे हैं, ट्वेंटी थर्ड को आ रही है शाम पांच बजे, देखना मत भूलना। ना वो चीज एक तरफ हो गई। लास्ट टेन डेज में तुम्हारी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए? सबसे पहली चीज तो अगर तुम ये सोच के चल रहे हो कि तुम आज एक दिन में खुद को जज कर लोगे, दो घंटे में खुद को जज कर लोगे एंड तुम्हारा वो कॉन्फिडेंस वापस आ जाएगा, तो गलत जा रहे हो। सबसे पहला काम तुम्हें क्या करना है, तुम्हें अकाउंट्स के लिए फर्स्ट फोर डेज स्ट्रेटजी बनानी है, जो मैं आगे भी बताऊंगा। यानी अकाउंट्स नहीं आएगा अगर तुम एक दिन करने बैठते हो और एंजाइटी अटैक चालू हो जाता है, मेरा पूरा कोर्स कैसे होगा, मेरा पूरा सिलेबस कैसे होगा। इवन अगर तुम ये भी फील करते हो यार ऐसे तो बहुत लेट हो जाएगा, बहुत डिले हो जाएगा, मैं समझता हूं, मैं समझ रहा हूं तुम्हारी बात, but this is not the solution. तुम्हें कम से कम आज जब मैं ये ट्वेंटियथ ऑफ अप्रैल को वीडियो तुम्हें दे रहा हूं, तो तुम्हें तब से दस दिन जो देने हैं उसमें फर्स्ट फोर डेज ये डिफाइन करेंगे कि जो मैं ये स्ट्रैटेजी बता रहा हूं वो वाकई में एप्लीकेबल है या नहीं। तो पहली चीज मोमेंटम बनाना। कसम खाओ, मैं क्या कह रहा हूं तुमसे करने को, मोमेंटम बनाना। कसम खाओ कि तुम वो मोमेंटम बनाओगे। मेरी आंखों में देखो और प्रॉमिस करो कि जब भैया बोल रहे हैं कि ये चार दिन के लिए मोमेंटम बनाना है, तो भैया के बोले हुए शब्द तो हम इग्नोर नहीं कर सकते और वो मोमेंटम बना के देंगे। क्योंकि अगर तुमने पता है वो मोमेंटम बना लिया ना शुरुआत के चार दिन के लिए, जैसा मैं कह रहा था, you need to have patience. तुम्हारे अंदर वो अगर पेशेंस लेवल आ गया, तुम अगर अपने आप को समझने लगे कि वक्त लगता है, टाइम लगता है, तुम्हारा वो मोमेंटम बन जाएगा। That means ये एक प्रोसेस है, ये दो घंटे में एक दिन के अंदर मैं खुद को लेके जजमेंटल नहीं हो सकता, क्योंकि घबराहट वैसी की वैसी रहेगी अगर तुम एक दिन में खुद को you know सोचने लग जाओगे। तुम्हें क्या करना है, पहले दिन जब तुम तैयारी करो ठंडे दिमाग से सोने जाना है, ये सोच के कि नया दिन होगा, नई शुरुआत होगी। क्यों ऐसा मैंने क्यों बोला? Because you know तुम्हें अगर कोई मोमेंटम बनाने में चीज हेल्प कर सकती है तो वो है कि इनिशियल स्टार्ट। और वो इनिशियल स्टार्ट कैसे मिलेगी? तुम सिर्फ दो सब्जेक्ट दिन के लेके चलोगे। अच्छा, you know personally मेरे से बात करना और मैं जो बता रहा हूं उसको बताना मैं कितना सही हूं या कितना गलत हूं। तुम जैसे ही दो से you know तीसरा सब्जेक्ट लेके आने की कोशिश करते हो, तुम्हारा पूरा टाइम टेबल बिगड़ना चालू हो जाता है, तुम्हें ऐसा लगता है कि तुमसे नहीं होगा। That means अभी जो एक हेल्दी कॉम्बिनेशन है ना, that is of two subjects, and why it will work is because तुम्हारा सिलेबस उतना बड़ा नहीं है। अगर तुम दो सब्जेक्ट्स डे के भी लेके चलते हो और you know बाद में लेटर ऑन टाइम तुम economics या you know मैंने क्योंकि अभी अकाउंट्स और बी एस टी बोला है, तुम बाद में अगर अकाउंट्स प्लस इको कर लेते हो या इवन तुम मैथमेटिक्स ले लेते हो या इवन बाकी ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हो गए, इंग्लिश हो गया उसको ले लेते हो, completely fine, because you know एक टाइम बाद तो तुम इंग्लिश ही पढ़ोगे ना, तब तुम्हें इंग्लिश को टाइम देना पड़ेगा because तुम्हारा पेपर रहेगा। तो अभी फोकस करो अकाउंट्स प्लस बी एस टी, भाई बेस्ट कॉम्बिनेशन है, जो पढ़ने में मजा आएगा ना वो अलग ही लेवल पे होगा। तो पहले only two subjects a day. Second, first four days are important, जैसा मैंने बोला था शुरुआत के चार दिन तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Then you need to learn balance sheet and format of P and L. अगर तुम शुरुआत करो accountancy की, ये दो चीज बहुत मेजर क्राइटेरिया है, मतलब तुम्हें फिंगर टिप्स पे बैलेंस शीट याद होनी चाहिए। इक्विटी एंड लायबिलिटीज होता है, उसके अंदर तुम्हारा आ जाता है शेयर होल्डर्स फंड आ जाता है, non current liabilities, current liabilities, non current assets, current assets ना उसके अंदर क्या क्या आता है, short term provisions, long term provisions, short term borrowings, long term borrowings, यानी हर एक चीज तुम्हें पता होना चाहिए। Then P and L का फॉर्मेट भी तुम्हें याद होना चाहिए जो तुमने इलेवेंथ में पढ़ा था, बिलीव मी बहुत हेल्प करेगा। Then comes cash flow statement is important. तुम गलती क्या करोगे, तुम्हारे पास फॉर्मेट नहीं होगा पढ़ने के लिए। मैं तुम्हें अभी बता रहा हूं, ये शुरुआत के चार दिन अगर तुमने ये balance sheet P and L याद करने के बाद कैश फ्लो स्टेटमेंट को दे दिया ना मेरे भाई, तुम्हारे सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे। पता है क्यों? क्योंकि कैश फ्लो स्टेटमेंट थोड़ा सा ट्रिकी है, वो तुम्हारे दिमाग को मेहनत करने पे मजबूर करता है। तो जैसे ही तुमने वो चार दिन शुरुआत के कैश फ्लो स्टेटमेंट किया, पढ़ो ना आठ आठ घंटे, पढ़ो नौ नौ घंटे, कौन रोक रहा है तुम्हें? मतलब तुम्हें टाइम देना पड़ेगा, कैश फ्लो इंपॉर्टेंट है, आठ घंटे पढ़ो। अगर तुम्हें आठ घंटे ज्यादा लग रहे हैं तो एक क्वेश्चन को पांच पांच बार करो, लेकिन वो आठ घंटे स्पेंड करो। मतलब अभी जो तुम्हारी सबसे बड़ी फाइट है वो ये है कि तुम टाइम नहीं देना चाहते हो। तुम्हें लगता है दो घंटे में रिजल्ट निकला है, तुम्हें लगता है तीन घंटे में रिजल्ट निकला है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता ना, तुम्हें बैठना तो पड़ेगा। सो if you think कि babaji आठ घंटे आप बोल तो रहे हो, लेकिन you know ये एट आवर्स में मैं करूं क्या, don't do more questions. But क्या करो, अगर तुमने मान लो चार क्वेश्चन अटेम्प्ट किए तो उन्हें फोर प्लस फोर बना लो। अब ये फोर प्लस फोर क्या हुआ, चार क्वेश्चन तुमने एक बार अटेम्प्ट किया, अब उसको फिर से एक एक बार और अटेम्प्ट करो, तो तुमने टोटल आठ क्वेश्चन किए, लेकिन एक्चुअल में चार क्वेश्चन को ही रिपीट किया है। मतलब हर एक क्वेश्चन तुम्हें दो बार करना है अगर तुम टोटल चार क्वेश्चन कर रहे हो कैश फ्लो स्टेटमेंट के। ये स्ट्रेटजी बहुत काम आती है, पता है, जब बाकी बच्चे ना आठ नौ दस बारह क्वेश्चन कर रहे होंगे, तुमने जो चार क्वेश्चन किए उन्हीं को रिपीट करके तुमने अपने कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग कर लिए होंगे। तो फर्स्ट फोर डेज में तुम्हें आठ आठ घंटे बैठना है और अकाउंट्स करना है, सिर्फ अकाउंट्स। उसके बाद चार घंटे पांच घंटे जो एक्स्ट्रा बचेंगे give it to business studies, कोई मना नहीं कर रहा है। बी एस टी का तुम्हें एक चैप्टर पर डे निपटाना है, उससे तुम मोमेंटम में आ जाओगे।
कैश फ्लो तुम्हें क्या देगा? Practical knowledge, technical knowledge, conceptual knowledge, business studies तुम्हारा कॉन्फिडेंस बिल्डअप करेगा, क्योंकि तुम एक चैप्टर दिन का निपटा रहे हो। सो लास्ट, इसके बाद मतलब एक आध दो चीजें और है, नेक्स्ट फोर डेज, उसके बाद तुम्हें क्या करना है? चलो ठीक है, तुमने कर लिया, तुमने चार दिन कैश फ्लो कर लिया, तुम्हारा मोराल बूस्टअप हो गया, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, ये चार दिन तुम्हारा कैश फ्लो चला गया, बहुत बढ़िया गया। फिर तुम चार दिन क्या करोगे? तुम एन पी ओ उठाओगे, क्योंकि सेकंड हर्डल तुम्हारा वही है। तुम समझ रहे हो मैं क्या कर रहा हूं यहां पे? जो सबसे बड़े हर्डल्स है तुम्हारे लिए, जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स है, मैं उनको अपफ्रंट रख रहा हूं। चार दिन कैश फ्लो करो, चार दिन एन पी ओ करो, भाई तुम्हारे अंदर का जो कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा ना, अब सब कुछ करवा लो, अब कुछ भी करवा लो मैं करके दूंगा। जैसे एन पी ओ में भी मैं यही कह रहा हूं, अगर तुम एन पी ओ करने बैठते हो, you have to do eight hours a day, और एट आवर्स में भी अगर तुम चार क्वेश्चन करते हो, follow the four plus four strategy, चार क्वेश्चन करना है और हर एक क्वेश्चन को एक एक बार रिपीट करना है, मतलब चार बार और करना है, प्लस बी एस टी करना है। ऐसे तुम्हारे आठ दिन यूं बीत जाएंगे, प्लस वो जो कॉन्फिडेंस तुम लूज कर रहे थे वो कॉन्फिडेंस दोबारा आ जाएगा। एंड भाई फिर तो रहा आसान है, कुछ नहीं करना है। लास्ट टू डेज के अंदर अगेन तुम्हें वो आठ घंटे का ब्रैकेट देना है। डे वन में तुम्हारा रिटायरमेंट डेथ चलेगा, डे टू में तुम्हारा डिसोल्यूशन और डिबेंचर चलेगा। ये पूरा एक एक दिन में निपटेगा, because ये बहुत डिटेल्ड नहीं है। अगर लगे कि डिसोल्यूशन डिबेंचर्स बहुत डिटेल्ड है तो कोई बात नहीं है, थर्टीएथ अप्रैल तक निपट रहा था, एक दिन और दे देना, फर्स्ट में दे देना, तुम्हारा हो जाएगा। लेकिन अचीव क्या किया यहां पे? तुम्हारा कॉन्फिडेंस। अचीव क्या किया? तुम्हारा मोराल। बूस्ट क्या किया? तुम्हारे स्किल्स जो तुम मिस कर रहे थे। यानी अपने आप को जज करना बंद करो। अगर तुम आठ घंटे से कम दे रहे हो accountancy के अंदर आज एक दिन के अंदर, बताना ये वीडियो कैसा लगा, कमेंट करना तुम्हारी फीलिंग्स क्या हैं, बताना तुम प्रॉब्लम क्या फेस कर रहे हो, सो that मेरा नेक्स्ट वीडियो उसी चीज पे हो, क्योंकि मैं मीम बनूंगा सीरीज आ रही है फिफ्थ ऑफ मे से, जहां से तुम्हारे पास बैक टू बैक कंटेंट होगा, टॉप नॉच कंटेंट होगा, वर्कशीट्स होंगी, पेपर्स होंगे, लेकिन तब तक के लिए तुम्हें कुछ ना कुछ तो प्रिपेयर करके रखना पड़ेगा, और ये चीज उसी तरफ एक डायरेक्टिव एफर्ट है मेरा। तब तक के लिए बहुत सारा प्यार और धन्यवाद।